नमस्कार दोस्तों जैसरी शाम जैसा कि आपने थमनेल देखा है आज की वीडियो में हम बात करेंगे अभी हाली में एक AMC ने मोतिलाल ओसवाल की जो AMC है उसने एक इंडेक्स फंड लॉंच करा है जो हमारे इंडिया का डिफेंस इंडेक्स फंड होगा ये पहला हमारा डिफ कि आपको इंवेस्टमेंट करना चाहिए विकॉज क्या है यूटूब पर भी तक आपने भॉसी वीडियो देखी सभी वीडियो में यही बताया गया है इसकी गुड साइट लेकिन आज की वीडियो में हम बात करेंगे इसकी डार्क साइड भी कि एक्च्वल में अगर हम ब और भी प्राब्लम हो सकती है विकॉज मेरा गला थोड़ा बैठा हुआ है इसलिए तबित खराब होने की चक्कर में वाइस की यहां पर प्राब्लम आपको फेस करने पड़ सकती है तो चलिए थोड़ा बेसिक से स्टार्ट करते हैं अगर हम बात करें दोस्तों पात है दोस्तों आप अपनी एप्लिकेशन भी ब्रोकर एप में इजली देख सकते हो लेकिन क्या है दोस्तों वीडियो में एक ही वीडियो में अगर आपको कम्प्लीट जानकरी मिल जाए तो ज्यादा बैटा रहता है इसलिए यहां पर कम्प्लीट इंफ्रमेशन आपको छी है अगर हम के बात कर्या है अगर हम इसमें इंवेश्ट्मेंड करते हैं तो यहां पर जो आपको इसय प्रैस मिलता है वography की मिलता है इसमोर है अब इसय क्या होता है जब भी कोई AMC अपना नया fund market में launch करती है तो वो जो fund launch करती है वो जिस value पे अपना fund launch करती है वो any value पे नहीं करती है वो करती है issue price पे ठीक हे? मतलब कोई بھی AMC market में जब अपना नया fund launch करेगी तो starting case को जो भी मुल्य रहता है उसको क्या बढ़ता है? issue price रहता है ठीक है जिसे मानली जी यहाप अगर आप 1000 रुपे invest करते हो तो 10 रुपे की issue price के साब से आप कितने unit आपको allot हो जाएंगे 100 unit आपको क्या हो जाएंगे allot हो जाएंगे तो इस तरीके से होता है दोस्तों एक बार जैसे मानली जी 13 जून को यह start हुआ 24 जून को यह close हो जाएगा उसके बाद क्या होगा regular base पर जो भी नए investor सभी के लिए open हो जाएगा उसके बाद क्या रहेगा इस time rate के अंदर अंदर जितने भी investor यहाँ पर पैसा invest करते हैं उससाब से तोटल जो भी पैसा आएगा उसका calculation चलेगा उससाब से क्या होगा इसके market value calculate होगी फिर यहाँ पर एक value निकलेगी एनवी तो एनवी के सबसे क्या होगा regular base पर फिर इंवेस्टर यहाँ पर इंवेस्टमेंट कर सकते हैं लेकिन starting में यहाँ पर क्या रहता है आप इसको एनवी वेली भी बोल सकते हो लेकिन इसको जो कहा जाता है वह issue price कहा जाता है जो starting में 10 रुपे का होता है चली यहाँ तक के बारे में हमको पता था अगर fund manager के रूप में काम कर रहे हैं चलिए यहाँ पर अगर हम AUM की बात करें AUM कैसे निकलेगा जो मोतिलाल ओस्वाल की हमारी जो AMC है अगर हम इसका दोस्तों total AUM देखें तो यहाँ पर total AUM है इसका 53,720 करोड का तो काफी बड़ा यहाँ पर AUM है इसको लेके हम यह कह सकते हैं कि हमारी जो AMC है वो ट्रस्टेबल है मोतिलाल ओस्वाल को आपने देखा ही होगा मोतिलाल ओस्वाल का अगर आप mid cap का return देखोगे तो आप यह देखोगी काफी better AMC है और 99% मोतिलाल ओस्वाल AMC के जितने भी फंड से काफी अच्छा perform कर रहे हैं और investor को proper तरीके से return बनाके दे रहा है अभी देखो यहाँ पर complete हमको AMC के बारे में भी जानना पड़ेगा और defense के बारे में भी जानना पड़ेगा तब ही जाकि हम यहाँ अनुमान की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर benchmark के Nifty India Defense Total Return Index अब यहाँ पर दोस्तों सिंपल ही देख लीजिए कुछ में आपको थोड़े graph बताऊंगा जिससे actual में यहाँ पर concept आपका clear हो सकेगा अब यहाँ पर देख लीजिए Nifty India Defense जो TRI उसका यहाँ पर index आपको शो हो रहा होगा यहाँ पर देख लीजिए अगर हम बात करें दोस्तों 2021 की तो 60.9% का return है 2022 की बात करें तो 66.8% का return है अगर 2023 की बात करें तो 91.1% का है और 2024 की बात करें तो 59% का है तो कहा जाता है कि दोस्तों देख लीजिए अगर defense की बात करें तो regular base पे है न यह क्या जा रहा है अब जा रहा है ठीक है क्योंकि हमारा भारात का दो slogan है जब make in India मतलब जो भारात तो उसको आत्म निर्भर बनाया जा रहा है इसलिए दोस्तों complete आपको जानकर यहां पर देख पॉइंडिया इंडिया इंडेक्स फंड है इसमें इंवेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं देखो पहली चीज तो क्या है यहां फोड़ा सापको आपको अपके जो mutual fund होते हैं उसमें भाश सारी categories होती है तो यहां पर सबसे पहला बात ही है कि इसके category कौनसी है देखो क्या होता है आज इस fund की जो category है थोड़ा confusion create करती है क्योंकि दो category होती है यहाँ पर एक होती है आपके sectoral ठीके और दूसरी आपकी होती है category thematic ठीके sectoral का मतलब क्या होता है वो fund होते है जैसे माली जी आपने कोई सेक्टराल fund देखा जैसे pharma sector का आपने sectoral fund देखा sectoral का मतलब यह होता है कि किसी एक sector में आपका किसी particular एक sector में है आपका पैसा invest हो रहा है जैसे माली जी आपने कोई pharma का fund देखा तो वहाँ पर देखो कि आप उसकी जो holding रहेगी जो भी उसके stock रहेंगे वो सिर्फ pharma से related रहेंगे because क्या है sectoral fund है तो सिर्फ किसी एक ही particular sector में निवेश्ट कर सकता है लेकिन यहाँ पर हमारा जो यह मोतिला लोसवाल का जो यह index fund है यह कौन सा हमारा thematic fund है अब thematic का मतलब यह होता है यह particular किसी theme पर work करता है अगर हम इस fund में theme की बात करें तो यहाँ पर हमारी जो theme निकल के आरीव वाली defense अब defense के जो theme है defense के अंदर देश में क्या है देश को आतन निर्भर बनाना है देश की रक्षा के लिए दोस्तों जितनी भी चीज़ आएंगे manufacturing को लेके वहाँ पर क्या होगा उन सबी sector में यहाँ पर investment आपको देखने को मिलेगा उन सबी होगा 15 सब्सक्राइब बता देता हूं जो अभी कंप्णी ने amc ने कर रखी है सभी इंवेस्टर को बता रखी है बाकी जब फंड पब्लिक के लिए नॉर्मली ओपन हो जाएगा जब कंप्लीड इसकी लिष्ट आ जाएगी अभीकली जो दस इसके स्टॉक है उसकी लिष्ट यहां पर सामने आपको शो हो रही होगी अब यहां पर देखो मैं ड करूंगो तो बैटर रिटन मुझे मिलेगा क्यों मिलेगा क्योंकि क्या है यहां पर देख लीजी मैं आपको एक श्लोगन और दिखाता हूं जिससे आपका कंसेप्ट और किलियर हो जाएगा यहां पर देख लीजी हमारे जो डिफेंस मिनिस्टरी है वो किसके हाथ में आतन निर्भर बनाना चाहते हैं मतलब देश को आतन निर्भर बनाना चाहते हैं इस वज़ेसे क्या है दोस्तों यहां पर क्या होगा जितने भी दोस्तों आपने देखा हो डिफेंस पहली चीस तो डिफेंस का मतलब क्या होता है दोस्तों जैसे माली जी रक्षा जैसे माली देख लिए जी complete 10 stock आपको देखने को मिल रहे होंगे, अब यहाँ पर dark side आपको यह देखने को मिलेगी, अगर आप normally equity के funds में investment करते हो, ठीक है, तो जैसे माली जह हम बात करें निपाउन इंडिया small cap की, तो उसकी जो holding होगी वो 200 से जादा है, मतलब 200 से जादा stocks में आपका प 6-6 साल, अगर आपकी risk लेने की capability अच्छी खासी है, तो ही आप इस sector में इस fund के अंदर investment करो, जिससे क्या होगा, और अगर आपको long term के लिए vision है, जैसे अगर आप चारों में एक साल, दो साल, तीन साल के लिए investment करो, तो यह fund आपको better return नहीं बना के देगा, because क्या है, आपको काफी जादा देखने को मिलेगा, अगर आपका goal है, मुझे 5 साल, 5 साल से plus के लिए investment करना है, तो ही यहापे आपको better return मिल सकता है, because क्या है, यहापे अगर हम देखें, stock की संक्या काफी कम है, ठीक है, अब यहापे देख लिजी, जो 15 stock है, 15 में से 10 की list यहापे है, ल आपको 10 बता है, और 10 में से जो top के 3 बता है, उसमें से कितना percent पैसा invest हो रहा है, 50%, मतला 50% पैसा आपके top के जो 3 stock है, वहाँ invest हो रहा है, अगर खुदा ना कासता, अगर यह 3 stock है, अगर इन में कोई गिरावाट आ जाती है, तो यह fund है, वो stable नहीं रह पाएगा, लेकिन यह future में कहीं हमको loss ना हो जाए, तो यहां तक का concept तो अभी तक आपके clear हो गया होगा, ठीक है, अब यहां पर चलिए थोड़ी हो और हम बात कर लेते, अगर दोस्तों अगर हम बात करें इस index fund के बारे में, तो हमारे stock market के अंदर जो listed हमारी defense के fund है, जो stock है, यह क्या करेगा, उ आपको जो उसमें total return मिलता है, वो मिलता है दोस्तों 198% का, अगर 3 साल की बात करें तो 103% का return है, और 5 साल की बात करें तो 77.5% का यहां पर आपको return देखने को मिलता है, अब यहां पर यह चीज़ देख लीजिए, आपको क्या है, अगर आप अपना पैसर invest करोगे, तो यहां आपका पैसा large cap में भी लग रहा है, mid cap में भी लग रहा है, small cap में भी लग रहा है, लेकिन दोस्तों यहां पर देखो एथोड़ी सी छोटा सा concept बताता हूं, अगर हम बात करें normal equity वाले funds की, जिसे माली जहां बात करते हैं, निपोन इंडिया small cap funds की, अब क्या होगा, आप ही पैसा है, वो multi sector में जाएगा, आपका पैसा है, अलग-अलग sector में जाएगा, और महाँ पे आपका पैसा है, defense sector में भी जाएगा, आप निपोन इंडिया small cap में जाना, और उसकी holding एक बाद चेक करना, महाँ पे आपको defense का भी, जो भी मैंने आपको top 10 stock बतायते, moon में से कुछ stock आपको दिख जाएंगे, तो कहने का मतलब अगर आपकी risk लेने की capability है, because क्या है, जब भी हम हमारा पैसा एक sector में invest करते हैं, तो क्या होता हमको risk थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलता है, और यहाँ पे risk इसलिए देखने को मिलेगा, क्योंकि आपके portfolio में जो stock रहेंगे, अब 15 stock में से, जो top के 3 stock है, उसमें 50% हमारा पैसा है निवेश्ट है, अगर खुदा न कासता, अगर market में crash आता है, अगर वो down जाता है, तो normally क्या है, आपको महाँ पे market crash के time, आपका portfolio है, वो red color को देखने को मिल सकता है, negative आपको महाँ पे मिल सकता है, तो यहाँ पे complete दोस् रक्षा के निवेश कर रहा है, दोस्तों यहाँ पे देखो, अगर हम बात करें, financial layer 14 और 15 की, तो total budget कितना रहता था, 2.429, ठीके round figure में देखें, तो धाई, धाई लाग करोड का यह रहता था, लेकिन अभी के time में दोस्तों अगर हम बात करें, financial layer 24-25 की, तो यहाँ पे कि government की नजर से देखें, तो अगर आप इसमें investment करते हो, तो future में अच्छा कासा corpus आप बना सकते हो, लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, अगर आप ऐसे किसी fund में investment करते हो, तो बस यह वाली बात का हमेशा ध्यान रखना, कि government कभी भी stable नहीं र काफी better है, लेकिन बस एक dark side यही है, जो मैंने आपको बताई है, कि आपको जो पैसा invest हो रहा है, अगर इसकी भी अगर हम top tech, top 50, इसकी holding देखें, top companies देखें, तो उसमें से भी जो 10 अभी हमारे सामने, उसमें से 3 में 50% पैसा invest हो रहा है, अगर कहीं न कहीं वो down जाती है, त हमको हमारा पैसा है, वो negative देखने को मिल सकता है, तो complete जानकरी दोस्ति हाँ पर आपको मिल चुकी होगी, लेकिन यहाँ पर क्या है, इसकी है, पर वो sector भी government के हाथ में, इसलिए यहाँ पर हम यह कह सकते हैं, कि अभी अभी हमारी सरकार है, अभी अभी नई सरकार बनी है, त इसलिए सोच समझ के यहाँ पर आपको investment करना चाहिए, अगर बात है, कि सर, इसकी growth कैसी रहेगी, तो इसकी growth आपको देखकीने को better ही मिलेगी, because क्या है, अगर हम बात करें तो India का defense का यह first हमारा क्या है, index fund है, इसलिए यहाँ पर आपको जो growth मिलेगी, वो growth देखने को मिले लेकिन बस काम इतना सा है, risk लेने की capability हो, उसी साब से ही यहाँ पर आपको अपना investment करना है, investment minimum आप क्या कर सकते हो, 500 रुपे से, यहाँ पर start कर सकते हो, SIP भी कर सकते हो, लमसम भी कर सकते हो, and exit load वगड़ा कितना है, complete fund में जाओगे, तो महाँ पर complete आपको detail हो जाएगी, औ साइड में यहाँ पर आपको show हो रहा होगा, तो चली आज के लिए इतना ही मिलते हैं, हमारी next video में, जैसरी शाम दोस्तों, जैसरी राते